रियल में क्या है, अगर आप सिचुएशन देखो, किसी भी एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए जो कि एक साल में एक बार होता है और उसमें बहुत सारे बच्चे बैठते हैं और जिसका सिलेबस डिफाइन है, तो उसके लिए आपको एक प्रॉपर लेक्चर देखना पड़ता है, नोट्स बनाने पड़ते हैं, रिवीजन करनी पड़ती है थोड़ी थोड़ी साथ के साथ और मल्टीपल रिवीजन करनी पड़ती है। उसके साथ आपको एक प्रॉपर टेस्ट देने पड़ते हैं, क्योंकि वो एग्जाम की कट ऑफ इतनी ज्यादा हो गई है, अगर आपने मल्टीपल टाइम टेस्ट देके प्रैक्टिस नहीं करी है, अपने आप को स्पीड के लिए, एक्यूरेसी के लिए चेक नहीं किया तो सिलेक्ट नहीं होगे। ये आपको समझना पड़ेगा। और आपको मैं ये श्योरली बोल सकता हूं कि 22 लाख में से लगभग 20 लाख बच्चे इसी के अराउंड फंस के रह जाते हैं। वो सिर्फ लेक्चर देखते हैं, नोट्स बनाते हैं और इसी में फंस के रह जाते हैं और वो नीचे वाली लेयर में आते ही नहीं है। ये नीचे वाली लेयर है जहां पर रिवीजन करना है, मल्टीपल रिवीजन करना है और टेस्ट सीरीज को फॉलो करना है। इस वाली लेयर में वो आते ही नहीं है। और वो क्यों नहीं आते आप खुद से सोचो, क्योंकि उनको खुद को कंट्रोल करना बहुत मुश्किल होता है, बहुत टाइम वेस्ट करते हैं और उनको ऐसा लगता है कि लेक्चर देखना सबसे आसान काम है और सबसे मुश्किल काम है एक टेस्ट को देना। इसीलिए आप देखोगे कि टेस्ट सीरीज में धीरे धीरे बच्चों की संख्या घटती जाती है। अगर आपने किसी ऑफलाइन सेंटर पे देखा हो, यदि आपने किसी ऑनलाइन सिस्टम में भी देखा हो, तो धीरे धीरे टेस्ट की संख्या घटती जाती है और वो बच्चे धीरे धीरे इस ऊपर वाले नंबर में आते चले जा रहे हैं। तो ये हमारे लिए बहुत शॉकिंग होता है कि यार बच्चा पहले से ही गिव अप कर चुका है, वो तो सिर्फ एग्जाम देने जाएगा। तो आप।